मतुरा में कंसवत मेले का आयोजन किया जाता है इस मेले में चतुरवेदी समाज के लोग कंस का लाठियों से वद करते हैं कंसवत के लिए चतुरवेदी समाज के लोग एक महिने से तयारियां करते हैं लठियों में तेल लगाते हैं और कार्तिक मास की दश्मी के दिन कंस के पुतले को घसीट कर कंस टीले पर मारते हैं कंस का वद द्वापर में हुआ था लेकिन कंसवद की है परंपरा आज भी चली आ रही है आईए दिखाते हैं मतरा में कंश्वद्ध की परंपरा, चत्रवेजी समाज के लोग किस तरह कंश को लाजियों से पीट पीट कर मारते हैं कंश्वद्ध करते हैं और देखो कि एक महीने से तयारी चलती है और आज कंश्वद्ध होने वाला है ये लठिया एक महीने से लठिया में तेल लगाया जाता है बायकादा चत्वेदी समाज के लोग पूरी तयारी करते हैं और ये परमपरा द्वापर में जब भगवान स्री कृष्ण और बलराम ने कंस का बद किया था इसी इस्तल पर आप देख रहे हैं कि ये प्रतिकात्मक पुतला कंस का इन तस्रीव में आप देख रहे हैं कि चत्वेदी समाज के लोग यहीं पर कंस का बद करते हैं होली गेट के समीप कंस की ये रंग साला थी यहां पर और रंग साला पर चत्वेदी समाज के लोग पतिकात्मक पुतले को गसीट कर लाते हैं और फिर लाठियो प्रदर्शन कर रहे हैं इसी इस्तल पर कंश का बद किया जाता है यह सेकों बर्ष पुरानी परंपरा है मत्रा की क्या कहना चाहिए आज कंश का पद है कब से यह परंपरा चली आ रही है यह परंपरा के हमारी यह अनाद काल की है चौक द्वापर युग में भागवान किष् इस्तिकाल का जो आज तक बरकरार और जो सीले भवनों से चालू है बराबर लागेज है चतुर्वेदी समाइट के लोग हमारे याद रामली निकाजों दसेरा होता है जैसे रामर मरता है वैसे ही कंश के इंतजार में तैयारियां चालू हो जाती है अभी कुछी देर में य जहां से चल दिए शत्ता वाजार से आते हैं और राजा कंश को चेलंज देते हैं वैसे टाल ठोकते हैं जैसे ही भगवान किष्ट वल्राम टाल को ठोकेंगे बैसे ही चतुर्वेदी लोग या लट्टों से इस कंश के पुतले को जूर ने लग जाएंगी कि परमपरा को आप कर रहे हैं यह अनात काल की दौपर युक्षे परमपरा है भागवान को जन्म देने के लिए ही चतुर्वेदी समाजों ने पहले यग्ज किये थे कि दुष्ट को मारने के लिए प्रभु आप अफ्तार लीजिए जब भागवान का अफ्तार हुआ तो क करते हैं ऐसी परमपरा है मत्रा में नियुक्त परसंद राइव सोलंकी के साथ गोबिंद भारत द्वाज